नमस्कार, आज के दिन की शुरुआत हमारे लिए एक बड़ी खुशखबरी के साथ हुई है और वो खुशखबरी ये है कि हमारा भारत 5G के युग में अपना पहला कदम रख चुका है, जिसमें कि 4G के मुकाबले हमें 5G में 10 गुना ज़्यादा इंटरनेट की स्पीड मिलेगी। और माना जा रहा है कि 5G नए आर्थिक और सामाजिक प्रगति और लाभों के नए आयामों को भी खोल देगा और ये डिजिटल भारत की छवि को और ज़्यादा मजबूत बनाएगा, जो कि देश के लिए एक बड़ी सफलता जैसा होगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली के प्रगति मैदान में चल रहे इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2022 के छठे संस्करण के दौरान आज देश में 5G सेवा का उद्घाटन किया है। और माना जा रहा है कि 5G की जो यात्रा है वो बहुत ही रोमांचक होने वाली है। ध्यान देने वाली बात यह है कि कई देशों को 40 प्रतिशत से 50 प्रतिशत कवरेज तक पहुँचने में कई साल लग गए हैं, लेकिन भारत ने बहुत ही कम समय सीमा में 80 प्रतिशत टारगेट को अचीव करने का लक्ष्य रखा है रखा है अपने सामने एक टारगेट रखा है। विशेषज्ञों का ये भी मानना है कि 5G तकनीक से भारत को काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। 2023 और 2040 के बीच अर्थव्यवस्था को तकरीबन 36.4 ट्रिलियन का लाभ होने की संभावना है। ऐसा मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर्स का प्रतिनिधित्व करने वाले एक वैश्विक उद्योग निकाय की हालिया रिपोर्ट का ऐसा अनुमान है। 5G के ज़रिए अब अल्ट्रा लो लेटेंसी कनेक्शन को पावर देने के अलावा, जो कि कुछ ही सेकंड में भीड़ भाड़ वाले इलाकों में भी आपके मोबाइल डिवाइस पर फुल लेंथ और हाई क्वालिटी की वीडियो या मूवी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा 5G ई हेल्थ कनेक्टेड व्हीकल्स जैसी प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करेगा। और साथ ही इमर्सिव ऑगमेंटेड रियलिटी और metaverse experience, life safety use और एडवांस मोबाइल क्लाउडिंग गेमिंग भी इसके अंदर शामिल होंगी। हाल ही में आयोजित दूरसंचार स्पेक्ट्रम की भारत की अब तक की सबसे बड़ी नीलामी में रिकॉर्ड डेढ़ लाख करोड़ की बोलियाँ प्राप्त हुई थी, <coughs> जिसमें मुकेश अंबानी की जियो ने तकरीबन अट्ठासी हज़ार अठहत्तर करोड़ की बोली के साथ बेचे गए एयरवेज का लगभग आधा हिस्सा हासिल किया था। Global system for mobile communication की जो रिपोर्ट आई है उसमें कहा जा रहा है कि 2030 तक भारत में कुल कनेक्शन में 5G की हिस्सेदारी एक तिहाई से भी ज़्यादा हो जाएगी, जिसमें 2G और 3G की हिस्सेदारी घटकर दस फीसदी रहेगी, जो कि अपने आप में एक बड़ी सफलता और एक बड़ा लक्ष्य है। रिपोर्ट में ये भी अनुमान लगाया गया है कि किन किन क्षेत्रों में 5G तकनीक का लाभ मिलेगा। उनमें से विनिर्माण क्षेत्र होंगे जिनको 20 प्रतिशत का लाभ मिल सकता है, खुदरा को 12 प्रतिशत का, तो वहीं कृषि को 11 प्रतिशत का। तो माना जा रहा है कि ये 5G की जो तकनीक है वो पूरे देश भर को आर्थिक और सामाजिक नज़रिए से अगर हम देखा जाए तो एक बड़ा लाभ देने वाली है। तो साथ ही हमारे देश को भी इससे एक बड़ा लाभ मिलेगा, स्पीड बढ़ेगी और इंटरनेट का जो ज़माना है, आज डिजिटल का जो युग है जहाँ पे हर कोई चीज़ इंटरनेट के ज़रिए ही होती है, तो जाहिर सी बात है कि देश के बढ़ने के साथ साथ लोगों को सफलताओं के कई आयाम खुलेंगे और कई अवसर उनके सामने खुलकर आएंगे जो कि 5G की तकनीक के द्वारा होने वाले हैं। ये भारत के लिए एक बड़ी सफलता है और हम लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी का मौका है। धन्यवाद।